Hare Krishna. एक वैष्णव की कोई जात नहीं होती, कोई वर्ण नहीं होता। एक वैष्णव जन्म से नहीं बल्कि भगवान श्री कृष्ण या श्री विष्णु के प्रति उसके अनन्य प्रेम और भक्ति के लिए जाना जाता है। एक वैष्णव समस्त संसार को अपना परिवार मानता है और निस्वार्थ भाव से लोगों के उद्धार के लिए संवेदनशील होकर अपना कर्म करता है। वैष्णव का जन्म ही होता है जन कल्याण के लिए। वो हमें दया, करुणा, प्रेम, विनम्रता और त्याग जैसी शिक्षाएं प्रदान करता है। आज हम एक ऐसे ही भक्त के बारे में जानने जा रहे हैं जो वैष्णव संप्रदाय के एक विशिष्ट आचार्य थे। वैष्णव ग्रंथ भक्ति रत्नाकर सिंधु में श्रील कृष्णदास कविराज गोस्वामी लिखते हैं कि श्री Srinivasa Acharya एक परम शुद्ध भक्त थे, जिनकी केवल एक ही कामना होती थी कि किस तरह वैष्णवों का संग किया जाए और किस तरह वैष्णवों की सेवा की जाए। Srinivasa Acharya श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के शक्तिवेश अवतार थे। उनका आविर्भाव 1530 के वैशाख मास के पूर्णिमा तिथि पे वर्तमान बंगाल के नदिया जिले के चाखंडी नामक एक गांव में एक ब्राह्मण श्री गंगाधर भट्टाचार्य के घर में हुआ था। श्री गंगाधर भट्टाचार्य एक उच्च कोटि के वैष्णव थे। जब महाप्रभु ने संन्यास ग्रहण किया था तब गंगाधर भट्टाचार्य इतने विचलित हो उठे थे कि उनके आंसू थम ही नहीं रहे थे। तब से उनका नाम चैतन्य दास पड़ गया। श्री चैतन्य दास और उनकी पत्नी लक्ष्मी प्रिया देवी जगन्नाथ धाम जब महाप्रभु के दर्शन करने को गए थे तब महाप्रभु ने उन्हें वरदान दिया था कि उनके यहाँ एक परम शुद्ध वैष्णव श्रीनिवास का जन्म होगा। Srinivasa Acharya गौरंग महाप्रभु के सबसे निकट पार्षदों में से एक थे। श्री रामचंद्र कविराज श्री Srinivasa Acharya के शिष्य थे। Srinivasa Acharya के शिक्षाओं में से एक प्रमुख शिक्षा ये थी कि एक शुद्ध भक्त का कोई भौतिक लक्ष्य नहीं होता, उसका एकमात्र लक्ष्य भगवान की भक्ति होती है। केवल वो व्यक्ति ही Srinivasa Acharya के विशेषताओं का गुणगान कर सकता है जिसे भगवत कृपा की प्राप्ति हुई हो। आप सभी को श्री Srinivasa Acharya के आविर्भाव दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद। Hare Krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.